इस वीडियो में हम Evaporator के बारे में बात करने जा रहे हैं। Evaporator chiller के चार महत्वपूर्ण कंपोनेंट्स में से एक है। आइए पहले देखते हैं Evaporator होता क्या है। जब किसी बर्तन में पानी गर्म किया जाता है तो वह थोड़ा-थोड़ा करके एवापोरेट होकर लिक्विड स्टेट से गैस में बदल जाता है और इस लिक्विड से वेपर में चेंज होने के प्रोसेस को एवापोरेशन कहते हैं। रेफ्रिजरेंट को Evaporator में गर्म किया जाता है और यह लिक्विड स्टेट से वेपर स्टेट में एवापोरेट हो जाता है, इसीलिए हम इसे Evaporator कहते हैं। सबसे पहले Evaporator के डिज़ाइन को देखते हैं। Evaporator तीन प्रकार के होते हैं, शेल और ट्यूब Evaporator, कॉइल की तरह का Evaporator और प्लेट प्रकार का Evaporator. इन तीनों Evaporator में शेल और ट्यूब Evaporator का ज़्यादातर उपयोग किया जाता है। इस Evaporator का आउटर पार्ट शेल के रूप में है और अंदर का कॉइल के रूप में। इसी वजह से हम इसे शेल और ट्यूब Evaporator कहते हैं। अगर पानी एक तरफ से एंटर करता है और दूसरी तरफ से बाहर निकलता है तो इसे सिग्नल पास Evaporator कहते हैं। और अगर पानी एक तरफ से एंटर करके Evaporator की दूसरी तरफ 180 डिग्री घूमता है और उसी तरफ से बाहर आता है तो इसे टू पास Evaporator कहते हैं। इसी तरह थ्री पास Evaporator भी होता है। टू पास और थ्री पास Evaporator में पानी ज़्यादा से ज़्यादा समय तक ट्रेवल करता है, जो एक्सेस हीट ट्रांसफ़र करने का कारण बनता है और इसकी इफिशियंसी भी ज़्यादा बढ़ती है। यह वाटर बॉक्स है। पानी इसके इनलेट से एंटर करता है और इसके आउटलेट से बाहर आता है। इन दोनों पानी को आपस में मिलने से रोकने के लिए बीच में एक प्लेट होती है। इस प्लेट का नाम है बेफिल। रेफ्रिजरेंट लीकेज को रोकने के लिए Evaporator के दोनों एंड्स को एक प्लेट द्वारा सील कर दिया जाता है। यह Evaporator की एक क्रॉस सेक्शनल इमेज है। एएचयू से आने वाला पानी इनलेट से एंटर करता है। यह पानी कॉइल के अक्रॉस घूमता है। एक्सपेंशन वेल्व से रेफ्रिजरेंट इनलेट के माध्यम से Evaporator को भरता है।
यह रेफ्रिजरेंट Evaporator के अंदर कॉइल को घेरता है, क्योंकि पानी का तापमान कॉइल में रेफ्रिजरेंट के तापमान से ज़्यादा होता है। इसी वजह से थर्मोडायनामिक्स के लॉ के अनुसार पानी की गर्मी रेफ्रिजरेंट में चली जाती है, इसलिए रेफ्रिजरेंट का तापमान बढ़ जाएगा और पानी का तापमान कम हो जाएगा। रेफ्रिजरेंट का बॉइलिंग पॉइंट बहुत कम होता है और जैसे-जैसे इसका टेम्परेचर बढ़ता है, यह इवापोरेट होकर वेपर में बदल जाता है। फिर वहाँ से यह कंप्रेसर की मदद से condenser में चला जाता है और वहाँ से ठंडा पानी EHU में जाता है। यही chiller Evaporator का वर्किंग प्रिंसिपल है। आशा है कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर समझ आई होगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपके मन में कोई डाउट हो तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.